आज के पांच के पंच का तो शुरू करते हैं आज की पांच बड़ी ख़दों के साथ विहार में सड़क इनारे पीपल के पेड़ी के नीचे खड़े होकर पुझा करहें लोगों को नशे में दूत एक ट्रक ड्राइवर नहीं फूचल ले इसमें आठ की मौके पर यह मौत होगी मने वालों में छे बच्चे हैं यह सब ही लोग फीपल के पेड़ी के नीचे खड़े होकर पुझा करहें थे तब ही 120 की रफ्तार में एक ट्रक आया और लोगों को रॉन पे हुए निकल गया लोगों ने बताया कि अगर पेड़ नहीं होता तो पच्चा से ज़्यादा जाने जाती है महराश्य में पूने बैंगलूरू हावे पर अविवार कोमिशन सड़क हाथसा हो गया यहां एक बेकाबू कंटेनर ने 38 गाड़ियों में टक्कर मार रिहाथस में 50 से ज़्यादा लोग घाल हुए हैं जानकारी मिलता ही पुलिस और फायर ब्रिगेट्स की टीम में मौके पर पहुच गई पुलिस के मताबिक तेज रफ्तार कंटेनर 17 से मुंबई की और जारत इसी दौरान अच्छानक उसका ब् मौहमद शारिक और 24 साल का है दरसल धवांगे में और्टो ड्राइवार और एक पैसेंजर घाल हो गई थे जासें पुलिस को परता चुला कि यह पैसेंजर मौहमद शारिक है जिस पर पहले से की टेरल लिंक एक कई केस चब रहे हैं मंगलरू ब्लास्ट भी उसी ने किया है धार पुलिस ने पुरू मंत्री युवंग सिंगार के खलाव घरेलू हिंसा और रेप का केस दर्ज किया है शिकात करता 38 वरेश महीला ने पुलिस को दिया आवदर में खुद को सिंगार की पत्नी बता है उसने पहले जबुलपूर थाने में शिकात की थी जहां से धार आरोपी अभी अभी जित पाड़ीदार पुलिस ग्रफ में है शिल्पा का घर जबलपूर से 50 कीवी दूद पुन्डम में एक के साल की शिल्पा जालिया का शब 8 नवेंबर की तुफर मेखला रिसॉर्ट की कमरा नमबर पाच में रजाई में लिप्ता मिला था 6 नवेंबर को आरोपी अभी जित पाड़ीदार के शाथ शिल्पा रिसॉर्ट में पहुची थी 7 नवेंबर की शाम अभी जित पाड़ीदार रिसॉर्ट से चला गया था एक दिन बाद कामरे में शिल्पा का शब खुन से लफ़प मिला था शिल्पाई की मौत के बाद भी आलोपी उसका सूशल मीजिया काउंट आपरेट करता रहा